Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं dhokla की रेसिपी जो बच्चों से लेके बड़ों तक सबको पसंद है। तो चलिए बिल्कुल भी देरी ना करते हुए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक मोल्ड ले लिया है, आप कोई भी केक टीन मोल्ड ले सकते हैं। उसको मैंने थोड़ा सा ऑयल डाल के अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो dhokla बनाने से पहले हमें ये तैयारी करके रखनी होगी। तो आप कोई भी मोल्ड ले सकते हैं, उसे इस तरीके से ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। फिर साथ में ही एक इधर मैंने बड़ा पतीला लिया है, क्योंकि हम इस पतीले के अंदर ही dhokla बनाएँगे। तो हमने इसके अंदर डेढ़ कप पानी रख दिया है और इसे हम कवर करके बॉईल होने देंगे। इधर मैं एक मिक्सिंग बाउल ले रही हूँ बड़ा सा, उसके ऊपर मैंने छलनी रख दी है और साथ में इधर मैं लूँगी तीन कप बेसन। तो इधर मैंने ये तीन कप बेसन लिया है, आप तीन कप बेसन ले सकती हैं और इसे हम अच्छे से छान लेंगे ताकि इसके अंदर जो गुठलियाँ हैं वो बिल्कुल ना निकल जाएँ और हमारा बेसन जो dhokla बनेगा बिल्कुल फ्लफ़ी बनेगा। तो इस तरीके से हमने इसको अच्छे से छान लिया है। और अब हमें क्या करना है, इसके अंदर हम ऐड करेंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। वन टीस्पून सॉल्ट लिया है और वन टीस्पून शुगर लिया है मैंने, जो नॉर्मल चम्मच होती है उसी से मैंने ये सब मेज़रमेंट किया है। और साथ में ही मैं ले रही हूँ हाफ टी स्पून साइट्रिक एसिड। और इसको हम गर्म पानी डाल के हम इसको अच्छा सा बैटर तैयार कर लेंगे। और हमें इस बात का ध्यान रखना है कि आपको बैटर बनाते समय मिक इसको एक ही साइड डायरेक्शन में घुमाना है। अगर आपने उल्टी डायरेक्शन में घुमाया तो ये सही नहीं बनेगा। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, एक ही डायरेक्शन में घूमना चाहिए और इस तरीके की इसकी कंसिस्टेंसी हो जानी चाहिए, बिल्कुल ये लाइटली नहीं हो जाए जब तक हमें इसे फेंट लेना है। और आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से ये हल्का हो गया है। अब साथ में ऐड करूँगी मैं इसके अंदर इनो का पाउच, यानी कि एक इनो फ्रूट सॉल्ट कोई भी ले सकते हैं। और साथ में इधर मैंने ऐड कर दिया गर्म पानी। इस बात का ध्यान रख रखिएगा, जब भी आप इनो ऐड करें तो इसमें थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करें। तो मैंने इधर टू टीस्पून इसके अंदर गर्म पानी ऐड कर दिया है और इसको जल्दी जल्दी से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल फ्लफ़ी हो गया है, बिल्कुल आप देख सके देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी और ज़्यादा बढ़ती जा रही है। तो इससे आपको पता चलता है बैटर था वो बिल्कुल हल्का हो गया है। तो अब हमें क्या करना है, जो भी हमने अपना की केक टीन मोल्ड अपने ग्रीस करके रखा है उस वे इस बैटर को हम उसी मोल्ड के अंदर ऐड कर देंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप dhokla बनाने चलें तो ये जिसमें आप बना रहे हैं उसको आप ग्रीस करके पहले से ही रख लें तैयार करके। तो इधर सारा हमने बैटर इसके अंदर रख दिया है। इसको हम टैप कर लेंगे ताकि ये एक सा हो जाए, इसके अंदर जो भी एयर बबल हो निकल जाए। और हम भगोने में रख देंगे आटा छानने वाली छलनी। इसको हमें उल्टा रख देना है भगोने के अंदर। तो ये देखिए मैंने इस तरीके से रख दिया है। और साथ में इस जिस बैटर को रखा है, उस केक टेन मोल्ड को हम इसी के अंदर ऐड कर दें और कवर करके हम इसे बॉईल होने देंगे बीस मिनट तक। साथ में इधर मैंने एक कढ़ाई ली है, इसके अंदर मैंने टू टीस्पून ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल गर्म होने के बाद मैंने इधर वन टीस्पून मैंने इधर मस्टर्ड सीड लिया है, यानी कि छोटी वाली राई के दाने लिए है। आप कोई सी भी राई ले सकते हैं। जब राई अच्छे से चटक जाए तो हम हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये हरी मिर्च। इसको मैंने लंबा काट लिया है, पाँच से छः हरी मिर्च हैं ये। इसको हमने दो टुकड़ों में कर लिया है लंबा लंबा। आप चाहो तो उस साइज़ में रख सकते हैं। जब ये अच्छे तरीके से मिर्च चटक जाए, अपनी अच्छी तरीके से भुन जाए, तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे, हम पानी लेंगे। तो पानी इधर मैंने लगभग दो से ढाई कप लिया है ये, क्योंकि ना फ्रेंड्स पानी जितना होगा उतना ही जूसी अच्छा लगता है। तो हम क्या करेंगे, अब इसके अंदर ऐड करेंगे शुगर। तो मैंने इधर पाँच से छः चम्मच इधर मैंने चीनी ली है, ये अपनी नॉर्मल चम्मच होती है खाना खाने वाली, वो ही है जिससे हम चावल वगैरह खाते हैं। तो इधर मैंने छः चम्मच इसके अंदर ऐड कर दिया है। साथ में इधर करेंगे, मैं सिट्रिक एसिड ले रही हूँ। अगर आपके पास नींबू है तो उसका रस भी ऐड कर सकती हैं आप। तो मैं इधर हाफ़ टी स्पून यानी कि हाफ हाफ़ टी स्पून से थोड़ा सा कम इसके अंदर मैं सिट्रिक एसिड ऐड कर दूँगी। देख लीजिए आधा चम्मच से कम है, तो मैं इसको इसी के अंदर ऐड कर दूँगी और इसे अच्छे से कर देंगे मिक्स। अच्छे से बॉईल होने देंगे जब तक इसमें बढ़िया सा उबाल ना आ जाए। तो देख लीजिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं, इसमें बहुत अच्छा सा उबाल आ गया है। तब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद और रख देंगे इसको एक साइड में ठंडा होने के लिए। तो इधर हम अपने ढोकले को देख लेते हैं, बीस मिनट हो चुके हैं। देखते हैं बीस मिनट में रेडी होता है या नहीं। तो देख लीजिए इधर चेक कर लेते हैं नाइफ़ की मदद से। तो देखिए बिल्कुल क्लीन निकल रहा है, तो इसका मतलब हमारा dhokla बिल्कुल बनके तैयार है। तो अब अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे ठंडा होने देंगे। जब ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो हमें क्या करना है, इस तरीके से हमने इस केक टीन मोल्ड को उल्टा कर लिया है। ये देखिए बहुत आसानी से निकल गया। आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से इसमें जाली पड़ी है। इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना होगा हमारा dhokla. तो इसी तरीके से हमने इसको दोबारा से सीधा कर लिया है। तो अब हम इसे कट कर लेंगे। और फ्रेंड्स देखिए कट करने से पता चल रहा है कितना फ्लफ़ी बना है। आप खुद आइडिया लगा सकते हैं कितना सॉफ्ट है और कितना फ्लफ़ी बना है, काटने से ही पता चल रहा होगा आपको। फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन मानिए ये रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी और बहुत ही इस तरीके से बनाएंगे तो परफेक्ट आपका जालीदार dhokla बनेगा, बिल्कुल बाज़ार जैसा, मार्केट जैसा। और फ्रेंड्स जब ये आप अपने घर पे बनाओगे तो ये बाज़ार से कई गुना हेल्दी होगा, क्योंकि इसको आपने अपने घर पे बनाया है। तो देख लीजिए इसे आप जो शेप में कट करना चाहते हैं तो उस शेप में आप कट कट कर सकते हैं। तो इधर जो हमने सिरप बना के रखा था तो हम उस, इसको भी ऐड कर देंगे ताकि ये बिल्कुल जूसी हो जाए dhokla अपना। तो देख लीजिए मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। साथ में ही मैं इस पर हरा धनिया पत्ता जो मैंने काट के रखा था उसको भी हम ऐड कर देते हैं गार्निशिंग के लिए। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अगर आपके पास करी पत्ता है तो उसको भी आप ऐड कर सकती हैं चाशनी बनाते समय, सीरम बनाते समय, पर मेरे पास अवेलेबल नहीं था। तो देखिए मैंने आपको कट करके दिखा दिया है और ये देखिए मैं आपको बताती हूँ कितना जूसी बना है। इसको मैं हाथ से प्रेस करती हूँ तो आप देख सकते हैं बिल्कुल सॉफ्ट और स्पॉन्जी बना है और इसके अंदर बहुत अच्छी तरीके से जूसी बन गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सॉफ्ट dhokla हमारा बन के तैयार हुआ है। और फ्रेंड्स, और चैनल पे अगर न्यू है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने प्यारे कमेंट्स करना मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब के आगे जो बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप मेरी वीडियोज़ देख सकें बिल्कुल फ्री में। और फ्रेंड्स, आपको नेक्स्ट रेसिपी कौन सी चाहिए आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते एंड बाय।